Good morning, जारे बच्चों, हमने टा टामाटर लिखना सीख लिया, ठासे ठटेरा, ले ठासे ठेला, ठा, ठा, ठासे डबरू, लिखना सीख लिया, आज हम लिखेंगे दासे धकन, धासे धकन, ओलुवेटापी, धासे धकन, धासे धाबा, धासे धपली, धासे धोल, बोलो, आपको भी बोलना है इसके साब, है ना, बोलना है ना, अकर आपने टा टामाटर लिखना सीख लिया, तो धाड़क कर भी लिखना जल्दी सीख चाएगी, लिखना आसाथी, टा टामाटर लिखना सीख लिया, तो धाड़क कर आराम से लिख सकते हैं, धासे दखकन, धा से धे, धा से धावा, आज हम दिखेंगे धा, क्या लिखना सीख रहे हैं, धा, आज हम दिखेंगे धा, धा से धकन, धकन, कोई बरतर को बन दाप की रखते हैं, धा से धकन से हैं न, तो आज हम दिखेंगे धा, क्या लिखेंगे धा, लिकिन लाएं पीछो बेटा फोली से स्टैटिक लाएं और टाटा माटा बनाना है से यहां पर एक कोल करो बन लिया हमारा धास से धक कर धास से डप लिए धास से धोल है ना? क्या लिकना सीख रहें आज़ा? धास से लिखे बेटा स्टैटिक लाएं चोटी से स्टैंडिक लाएं आधा अक्षर यह ताट और इसको अपर यहां पर गोल कर दिया बन क्या हमारा धास से रगकन धास से धे धास से धावा यह ना? तिरसे लिखे बेटा लिखिग लाएं तोटी से स्टैंडिक लाएं बनाओ पेटा उसकी दादापक को ऐसे बोल करना है और उसको ऐसे ही घुमाना है धास से धकन, धास से धे, धास से धबिली और धास से धाबा यह से स्टैंडिक लाएं यह से स्टैंडिक लाएं तोटी से स्टैंडिक लाएं फिर हमको यही से आधा, अक्षरी आधा चांब बनाना है और छोटा सा कोल करना है धा, धासे, धाबा, धासे, धाबा बोलो आपिन इसके साथ, है ना धासे, धरकन, धासे, धे, धासे, धाबा, है ना विर से लिजे बेंडा, स्लिपिंग लाएं पोटी से स्टैंडिक लाएं बनाई उनका, फिर आपको इधर से ही लेके टा जैसे बनाना है फिर आपको छोटा सा कोल करने तो आपका बन गया धा, धासे, धागन, धासे, धाबा धासे, धे, धासे, धपली इससे लिखे, लिपिंग लाएं तो इससे स्टैंडिक लाएं तो आपको टार जैसे बनाना है और एग, छोटा साथ बोल एके लिखे करना है बन गया आपका धाब, धासे, धागन, बोल बोलकर लिखना है ठीके बिटा, फिर से लिखे बिटा, लिखिक लाएं तो इससे स्टैंडिक लाएं और आधाक्षन, फिर वही प्यापपे कोल करना है पर क्या आपका धाब, धासे धे, धासे धाबा, धासे धाबि, धासे धाबि लिखना आपको, वेरी गूड बेटा, लिखिक लाएं, बनाव बेटा, बिसी स्टैंडिक लाएं और यहां से गोल करना है और ऐसे रुमा करना है, फिर धेरेग गोल करना है धासे दोल, धासे डपली लिखना और बोलना दोनों आना चाहिए बच्छों को बिलिंग लाइन बोटी सी स्टेंडिंग लाइन आथा अक्षर जैसे किया यट्टा टामाटर जैसे बनाया फिर आपको यही से बोल करना दासे धावा फिर से निठो मैटा , और आपको आसे धार को एकना आना चाहिए हैना फ्च्राण को और लिखीत अभयास करना भी आपको बोल को लिखना है है भी से जीको मैटा जोटी सी standing line, ऐसे गुबाव करको लेजाए अब, फिर यहां है गो, बन गया धा, धा से धाबा, धा से धकन, है ना, क्या बनाना सीखा आज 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 में? कैनिक सीखा धा, धालिक न सीखा आज में आज हैना, सीख रहे ना बिसके साज? फिर से sleeping line, so this is standing line, टा बनाना आता है तो धारां से बना सकते हैं, फिर से देखो एकर बार लिखके दिखारे हैं में, sleeping line, standing line, और धा, धा से रकन, धा से धावा, धा से धे, धा से धबली, आपको धा लिखने का मोखी और लिखी दभ्यास करना है, और सब बच्चों को घर पर बैटकर बढ़ाई करना हैं, आज हमने धा लिखना, क्या लिखा बेटा, धा, धा से धबकन, धा से धावा, धा से धबली, धा से धे, सबको धा लिखने का मोखी और अप्ठास करना हैं, मोखी और लिखी दभ्यास करना हैं, सबी बच्चों को घर पर मम्मी की बात मानना हैं, पढ़ना हैं, है ना, वेरी गुड बेटा, बाई!